जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 4.3 का क्वेश्चन वन का पार्ट थ्री। तो हमारा क्वेश्चन है, इसको पूर्ण दिए गए समीकरण को पूर्ण वर्ग की विधि से सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पर समीकरण है four x square plus four root three x plus three बराबर ज़ीरो। तो कभी-कभी ऐसे समीकरण को सॉल्व करने के लिए हमें किसी ट्रिक का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने क्या ट्रिक ली है, जो ये तीन है इसके ऊपर हमने रूट डाल दिया और स्क्वायर डाल दिया। यदि हम रूट से स्क्वायर को कट कर दें तो भी वो तीन है, और अगर हम अगर हम इस सम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे रूट और वर्ग का यूज़ करें तो भी वो सही है, ठीक है। जब यहाँ रूट होता है तो रूट से वर्ग कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो ये इस ट्रिक का हमने यूज़ किया है। अब ये एक फॉर्मूला बन गया, A square plus B square plus two A B, ठीक है। A square plus B square plus two A B का ये फॉर्मूला बन गया, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो होल स्क्वायर हो गया बराबर ज़ीरो। अब इसको हम ओपन करके लिख देंगे, two x plus root three, two x plus root three, क्योंकि वर्ग है ना तो दो बारी हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब दोनों टर्म का हम निकालेंगे शून्य, two x plus root three बराबर zero, two x plus root three बराबर ज़ीरो, ठीक है। टू एक्स यहाँ रहा, रूट थ्री का पक्षांतरण तो ये माइनस हो गया क्योंकि यहाँ प्लस का था। सेम यहाँ पर भी है, प्लस रूट थ्री का पक्षांतरण तो माइनस रूट थ्री। एक्स यहाँ पे देखिए दो से गुणा हो रहा है, है ना, तो यहाँ जाकर तो भाग हो जाएगा। इसी तरह सेम यहाँ पे गुणा हो रहे हैं दो, तो यहाँ पर ये भाग हो जाएगा। तो इस समीकरण के हल आ चुके हैं। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।